रुपाहली में एक तरफा चुनाव हो रहा है, बीमा भारती चुनाव जीत रही है और काफी मतों से चुनाव जीत रही है चचा को कभी अंदर, कभी बतीजा को बाहर, कभी बतीजा को अंदर, कभी चचा को बाहर ये निती रही है बीजेपी इससे हर आदमी को बचना चाहिए उन्हीं का राज है और नितीस बावू के बारे में सब कुछ जानता कि अधिकारी कमाते हैं तो पैसा कहा जाता है के कद्दावर निता और विधायक है भाई विरेंदर से तो उन्होंने कहा है कि देखिए वहां के जनता ने मन बना लिया है और राज़त महागटवंदन के ही परतियासी भारी बहुमत से जीत दर्ज करेंगे वहीं चिराग पास्मान अपने चचा से चून-चून करके बदला जले रहे हैं אİसको लेकर के क्या कुछ कह रहे हैं वहाइबी रंदर सबसे पहले आप वोसे आपको जनकारी है कि दरहा है वीमाभारति झुनाओं जीत रही और काफी मतों से चुनाओं जीत रही है और वहांके लोग निश्य कर लिया है कि हम बीमाभारति को और आरजेडी को मिद्वार को महागडबंदन को मिद्वार को भोड़ देंगे और भारी मतुस्षित जाने का का अब देखे किन को कौन दिला रहा है सजस्ता यह मैं नहीं कर सकता और हर आदमी को राजिती करने का अधिकार है चाहे आई चाहे वो छोटे अधिकारी हो चाहे वो फोर्थ ग्रेट का भी इंपलाई है रिटार्मेंट के बाद राजिती करने का उसको अधिकार है समासिवा करने का अधिकार है इसलिए इस पर कोई टिपनी देना हुची तो जब से नितिस्वाव आये हैं राज में तो जितने वीरु क हैं उन्ही का राज है और किसी भी चाहा वो नीचे का थाना हो ब्लॉक हो अन्डमंडल हो जिला हो अधिकार जगों में बीना फिरिस्वत होती हुए कोई बात करने को त्यार नहीं है मार खाने वाला जब थाना में जाता है मार खाकर उसके चूट लगी है माथा फुटा हु और नहीं करेंगे ये नितीस वावो को मालूम है और नितीस वावो के बारे में सब कुछ जानता की अधिकारी कमाते हैं तो पैसा कहां जाता है चिराग पास्मान अपने चाचा का बंगला खाली कर वाड़े आपको पता नहीं है देश की अजादी की लड़ाई लड़ी जा रही थी हिंदू मुस्लिम सी की साई सब लड़ाई लड़ रहे थे देश को अजाद करने के लिए अंगरेजों से तो यही जनसंग वाले ना अंगरेजों के मुख्विरी किया करते थे और अंगरेज था कि देश में फूट डालो राज करो के निती उसी का इचेला लोग नहीं बीजेपी वाले तो इसलिए चचा को कभी अंदर कभी बतिजा को बाहर कभी बतिजा को अंदर कभी चचा को यह निती रही है बीजेपी से हर आदमी को बचना चाहिए अरे एंडिये की बात कर रहें एंडिये में बीजेपी है ना तो आपने सुना उनका कहना है कि देखिए यह बीजेपी की चाल है कभी चचा को अंदर कभी भतिजा को बाहर कभी बतिजा को अंदर कभी चचा को अं तिज कुमार के उतर अधिकारी होंगे, इसको लेकर के भी बरस्तें में नजरा रहे हैं और कहरे हैं कि देखिए, बिहार में तो सिर्फ अधिकारी उची काहीं ही चलता है और यही अधिकारी अब जदियु में सामिल हो रहे हैं।